नमस्कार दोस्तों, The Education Faculty में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हम लोग केंद्र- राज्य सम्बन्ध पढ़ रहे हैं। केंद्र- राज्य सम्बन्ध में हम लोगों ने अब तक जितने भी तीन संबंध थे, विधायी संबंध, प्रशासनिक संबंध और वित्तीय संबंध, तीनों हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिटेल किया है। आज हम लोग बात करेंगे कि केंद्र- राज्य सम्बन्ध में टकराव के मुख्य कारण क्या क्या है। ठीक दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं राज्यपाल की नियुक्ति एवं बर्खास्तगी पर। ठीक है ना, तो सबसे पहला हेडिंग आप लोग डालिएगा, पहला पॉइंट है राज्यपाल की नियुक्ति, राज्यपाल की नियुक्ति एवं बर्खास्तगी। ठीक ना, आप लोग जानते हैं कि जो राज्यपाल की नियुक्ति होती है दोस्तों, तो ये राष्ट्रपति करते हैं। ये राज्यपाल जो होते हैं कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक रहते हैं। ये भी आप लोग जानते हैं कि राष्ट्रपति जो होता है तो मंत्री परिषद के सलाह पे काम करता है। किसकी नियुक्ति कहाँ की जाएगी, कौन सा पद कौन धारण करेगा, ये सब निश्चित करने वाला होता है आपका केंद्रीय मंत्री परिषद। ठीक ना, तो केंद्रीय मंत्री परिषद के सलाह से ही ये राष्ट्रपति काम करते हैं। ठीक, और किस कोई भी राज्य रहता है तो उसको अपने राज्यपाल का एकदम स्पष्ट नहीं रहता है कि आज ये हैं तो कल नहीं रहेंगे, ये भी हो सकता है। कभी-कभी ये भी होता है कि तुरंत हटा के किसी अन्य व्यक्ति को जो है कि राज्यपाल बना दिया जाता है, जिससे रा-, रा-, राज्य को खबर भी नहीं होती है। तो इस, इस परिस्थिति में जो है कि जाहिर सी बात है कि विवाद होना निश्चित है। तो राज्यपाल की नियुक्ति में अक्सर करके विवाद हो जाता है। ठीक, अगर दूसरा हम लोग बात करें कि पार्टी हित में राष्ट्रपति शासन को लगाना, दूसरा है पार्टी हित में, पार्टी हित में राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन को लगाना। ठीक ना, आप लोग जानते हैं कि राष्ट्रपति शासन कब लगता है, जब किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है तब वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। और कौन सा अनुच्छेद है, तो अनुच्छेद, अनुच्छेद आपका 356 के तहत, 356 के तहत किसी भी राज्य में जब वहाँ पे संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है तो वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। ठीक ना, राष्ट्रपति शासन जब लग जाता है दोस्तों तो वहाँ का जितना भी चाहे विधायी हो चाहे प्रशासनिक जितने भी सब सब कुछ होता है वो केंद्र के अंडर में चला जाता है। केंद्र ही उसको जो है कि प्रशासन वगैरह सारी व्यवस्था केंद्र ही करता है, ठीक ना। तो कभी-कभी होता है दोस्तों कि जिस राज्य में, जैसे मान लेते हैं हम लोग कि इस समय फिलहाल में भारत सर, भारत में कि भाजपा की सरकार केंद्र में है, ठीक ना, केंद्र में, ठीक। यदि राज्य में किसी अन्य सरकार है, जैसे मान लेते हैं हम लोग कोलकाता में मानते हैं, पश्चिम बंगाल में, तो वहाँ पे ममता बनर्जी की सरकार है। तो इसके पहले ये हुआ था कि वहाँ पे ममता बनर्जी को ये लोग बहुत ज़्यादा परेशान किए थे, ठीक ना। परेशान करने का मतलब ये था कि अखिल भारतीय सेवा के जो कर्मचारी थे उनको वहाँ भेज दिया गया था जांच वगैरह करने के लिए, तो वहाँ पे जाके बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हुआ था। तो कुल मिला के जहाँ पे केंद्र में जिसकी सरकार होती है, जिस राज्य में उसकी सरकार होती है, वहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन किसी राज्य में यदि अदर पार्टी की सरकार है तो वहाँ पर अक्सर मतभेद होता है। जैसे हम लोग देखें कि दिल्ली में, दिल्ली में आप जानते हैं केजरीवाल की सरकार है, ठीक ना। तो केजरीवाल की सरकार है तो वहाँ पे जो है कि हमेशा ये लोग केजरीवाल को परेशान करते रहते हैं, कभी इस घोटाले में कभी उस घोटाले में, हमेशा उसको मतलब तंग किए रहते रहे, तंग किए रहते हैं, ठीक ना। तो कुल मिला के तो वहाँ पे ये रहता है कि कब राष्ट्रपति शासन लग जाएगा कोई गारंटी नहीं रहता है, ये लोग इन लोगों के हाथ में रहता है, ठीक ना। ये कभी भी किसी को किसी भी राज्य में ये राष्ट्रपति शासन लगवा सकते हैं, ठीक ना। ये कह देंगे कि भाई यहाँ पे संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है तो वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लग जाएगा, ठीक ना। तो ये कुछ है जो है कि राष्ट्रपति शासन जो होता है, ठीक ना, तो ये होता है टकराव के मुख्य कारण, ठीक ना। राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन का लगना, ठीक। इसके बाद हम लोग बात करेंगे अब तीसरा है आपका राज्य विधेयकों को, राज्य विधेयकों को, राज्य विधेयकों को राष्ट्रपति के लिए, राष्ट्रपति के लिए आरक्षित करना, ठीक ना।
आरक्षित करना। दोस्तों, जब राज्य विधानमंडल कोई कानून बनाती है तो वो कानून जो कि राज्यपाल के पास जाता है, ठीक ना। राज्यपाल जब उसको उस पर हस्ताक्षर कर देते हैं तो वह कानून का रूप लेता है, ठीक ना। लेकिन राज्यपाल के पास एक विकल्प और होता है कि वह जो है कि राष्ट्रपति को राष्ट्रपति को जो है कि अनुमति लेने के लिए वो राष्ट्रपति के पास भेज सकते हैं, ठीक ना। जब किसी अन्य सरकार रहती है जिस जिसमें केंद्र की सरकार नहीं है, उस राज्य में दूसरे राज्य दूसरे किसी पार्टी की सरकार है, तो वहाँ से जब कोई विधेयक आता है, ठीक ना, तो वो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति जो होता है मंत्रिपरिषद की सलाह से काम करता है, ठीक ना। यदि मंत्रिपरिषद कह दे कि उस राज्य के विधेयक पे आप अनुमति मत दीजिए तो राष्ट्रपति अनुमति नहीं देता है, तो वह जो है कि विधेयक नहीं बन पाता है, ठीक ना। तो ये जो है कि एक मुख्य कारण है जो है कि इन दोनों के बीच टकराव होने का, ठीक ना। अब चौथा है दोस्तों अखिल भारतीय सेवाओं का प्रबंधन। चौथा है आपका अखिल भारतीय अखिल भारतीय सेवाओं का प्रबंधन, ठीक ना। आप जानते हैं कि भारतीय भारत में जो है कि तीन अखिल भारतीय सेवाएँ हैं, ठीक ना। एक होता है आईएएस, एक होता है आईपीएस, एक होता है आईएफएस, ठीक ना। ये तीनों जो है कि इन तीनों जो है कि अखिल भारतीय सेवाओं के जितने भी कर्मचारी होते हैं इन सबकी नियुक्ति केंद्र के द्वारा की जाती है, ठीक ना। प्रशिक्षण ही केंद्र देता है, ठीक ना। इनको कहाँ जा, जाना है ये केंद्र द्वारा निर्धारित किया जाता है, ठीक ना। तो ये जो है कि ये राज्य की नहीं सुनते, ये अपने मनमाना करते हैं। ये ज़रूरी भी है दोस्तों, इसलिए ज़रूरी है कि हम लोगों ने अक्सर पिक्चर उच्चर में देखते हैं कि किसी भी बदमाश को या गुंडा को जब पुलिस गिरफ्तार कर लेती है, ठीक ना, तो वो अक्सर करके फ़ोन फ़ोन जाता है नेताओं लोगों का कि भाई ये हमारा व्यक्ति, इसको छोड़ दीजिए, इसको टार्चर मत कीजिए। लेकिन जब वहीं अखिल भारतीय सेवा के जब कर्मचारी किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेते हैं तो उस पर राज्य का कुछ भी नहीं चलता है। वो बहुत कर सकते हैं तो उनको ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर, उनको हटा नहीं सकते हैं। तो ठीक है, अखिल भारतीय सेवाओं का प्रबंधन तो बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ठीक ना। तो वो ये इसमें भी जो है कि उन लोगों के बीच टकराव होने की वो रहता है, ठीक। पांचवा है दोस्तों, पांचवा है कि राज्य सूची पर केंद्र का अतिक्रमण। राज्य सूची के विषय पर विषय पर राज्य का अतिक्रमण, ठीक ना। हम लोग अभी अभी पढ़े थे विधायी संबंध में कि ऐसे पांच मुख्य कारण है जिसपे जो है कि राज्य सूची पर केंद्र कानून बना सकता है, ठीक ना। अनुच्छेद दो सौ उनचास पढ़ा था हम लोगों ने, अनुच्छेद 250 पढ़ा था, अनुच्छेद दो सौ बावन, अनुच्छेद दो सौ तिरपन और अनुच्छेद 356, ठीक ना। अनुच्छेद दो सौ उनचास में ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक ना, विधायी संबंध में, ठीक। तो दोस्तों राज्य सूची के विषय पे ये लोग की जो है कि कानून बना लेते हैं, तो उस पर भी जो है कि प्रॉब्लम क्रिएट होता है, तो उस समय भी टकराव होने की संभावना रहती है, ठीक ठीक ना। इसके अलावा एक और है दोस्तों, केंद्र में केंद्र राज्य के मध्य वित्तीय हिस्सेदारी, ठीक ना। केंद्र राज्य के मध्य, केंद्र राज्य के मध्य वित्तीय हिस्सेदारी। दोस्तों आप जानते हैं कि अभी हम लोगों ने पढ़ा था वित्तीय संबंध में कि वित्तीय संबंध में जितने ज़्यादा स्रोत होते हैं, ठीक ना, भले ही विषय के रूप में दे दिया गया है राज्य को, लेकिन इम्पोर्टेंट जितने हैं सब राज्य केंद्र के पास है। जितने भी इम्पोर्टेंट स्रोत होते हैं पैसे के, वो सारे के सारे विषय केंद्र के पास है। इन लोगों के पास कुछ ऐसे छोटे मोटे विषय दे दिए गए, ठीक ना। तो वो जो है कि एक चीज़ और होता है कि जिस राज्य में जिस राज्य में केंद्र की सरकार होती है तो उस राज्य में यदि उसकी सरकार है तो वहाँ पैसा भरपूर दिया जाता है। लेकिन अदर अदर राज्य में किसी अदर पार्टी की सरकार है तो वहाँ पे पैसा बहुत हिसाब किताब से दिया जाता है दोस्तों। तो ये भी एक मुख्य कारण होता है केंद्र राज्य संबंध के टकराव में, ठीक ना। तो अभी तक हम लोगों ने छः पॉइंट पे बात किया, राज्यपाल की नियुक्ति एवं बर्खास्तगी पे, ठीक ना, पार्टी हित में राष्ट्रपति शासन को लगाना, ठीक ना, राज्य विधेयकों को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित करना, ठीक। चौथा है अखिल भारतीय सेवाओं का प्रबंधन। अब पांचवा है दोस्तों राज्य सूची के विषय पर राज्य का अतिक्रमण करना, ठीक ना। हम लोग जानते हैं, हम लोग पढ़े भी है, एकदम अच्छे से डिटेल किए हैं कि कौन कौन से ऐसे विषय हैं जिस पर कानून बनाया जाता है राज्य सूची पर केंद्र के द्वारा, ठीक। केंद्र राज्य के मध्य वित्तीय हिस्सेदारी, ठीक। ये सब मुख्य कारण है दोस्तों इन दोनों के बीच टकराव होने का, ठीक। तो आइए हम लोग बात कर लेते हैं कि यानी टकराव से कैसे बचा जा तो केंद्र राज्य संबंध को विवादों को कम करने के लिए दोस्तों कई प्रकार की समितियाँ बनाई गई है और समितियों से सुझाव मांगा गया है। तो और जो है कि तो उस सुझाव को भी अभी तक लागू भी किया गया है। तो आइए हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी समितियाँ हैं जो केंद्र राज्य संबंध के, के केंद्र राज्य संबंध में बनाई गई है, ठीक ना। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रशासनिक सुधार आयोग की, ठीक ना। ठीक दोस्तों, तो हम लोग कुछ मुख्य समितियों पर बात कर लेंगे करेंगे, ठीक ना। तो पहली समिति है दोस्तों आपका प्रशासनिक सुधार आयोग। प्रशासनिक सुधार आयोग, प्रशासनिक सुधार आयोग जो है इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था दोस्तों कब? उन्नीस सौ छाछठ में। रिपोर्ट कब दी थी? रिपोर्ट दी थी ये आपका उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक ना। इसके अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? इस समिति के जो अध्यक्ष थे यम सीतलवाड़, यम सीतलवाड़, ठीक ना। इस समिति ने केंद्र राज्य संबंध को सुधारने के लिए, ठीक ना, बाईस जो है कि सिफारिशें दी थी, ठीक ना। तो हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट सिफारिशों पे बात करेंगे, ठीक ना। तो इनकी सिफारिशें क्या थी दोस्तों? सिफारिशें क्या थी इनकी? तो पहली थी कि पहली थी इनकी सिफारिश कि राज्यपाल जो है कि गैर दलीय व्यक्ति होना चाहिए, ठीक ना। राज्यपाल जो है, राज्यपाल गैर दलीय व्यक्ति होना चाहिए, इनके कहने का मतलब ये था दोस्तों कि जिस भी राज्य में जिस पार्टी की सरकार है उसका जो है कि राज्यपाल नहीं होना चाहिए, बल्कि किसी दूसरे पार्टी के जो है कि व्यक्ति का जो है कि राज्यपाल होना चाहिए, ठीक है ना। किसी दूसरे पार्टी का व्यक्ति राज्यपाल होना चाहिए, ठीक है ना। इन्होंने कुछ और सुझाव दिया था, दूसरा सुझाव दिया था कि एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाना चाहिए, ठीक ना। एक अंतर्राज्यीय एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाना चाहिए, ठीक ना। तो हम लोग जानते हैं कि अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में एक अंतर्राज्यीय परिषद गठन किया जाता है, एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाता है, ठीक ना। इसके अध्यक्ष जो है कि प्रधानमंत्री होते हैं और, और जो है कि भारत में जितने भी राज्य हैं वहाँ के सीएम होते हैं, उसके सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश के जिस राज्य में सीएम है सीएम या तो उप या तो राज्यपाल, ठीक ना, सब मिला के इसके सदस्य होते हैं, ठीक। ठीक दोस्तों, इसके अलावा हम लोग बात करें कि इन्होंने और का सुझाव दिया था, तो सुझाव दिया था इनका एक और सुझाव था कि केंद्रीय बलों के तैनाती में राज्यों का परामर्श लिया जाए, ठीक ना। केंद्रीय बलों के केंद्रीय बलों के केंद्रीय बलों के तैनाती में तैनाती में राज्य से परामर्श लिया जाए, परामर्श लिया जाए, ठीक ना। किसी भी राज्य में यदि केंद्रीय बलों को यदि आप तैनात कर रहे हो तो उस राज्य के सीएम से जो है कि आप राय लें, उसके बाद वहाँ पे केंद्रीय बलों की तैनाती करें। उन्होंने यह सिफारिश की थी, ठीक ना। इन्होंने चौथी सिफारिश क्या की थी दोस्तों कि राज्यों को राज्यों को ज़्यादा वित्तीय संसाधन ज़्यादा जो है कि वित्तीय संसाधन स्थानांतरित कराया जाए, स्थानांतरित कराए जाए ताकि उन, उनकी जो है कि केंद्र पर निर्भरता कम हो, ठीक ना। तो ये रहे प्रशासनिक सुधार आयोग के कुछ सुधार, कुछ सिफारिशें, ठीक ना। इनकी, इनका गठन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ छियासठ में इनका, इसका गठन किया गया था। रिपोर्ट कब दिए थे? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो एम सी एम सीतलवाड़ थे, ठीक ना, एम सी सीतलवाड़ थे। इसके अध्यक्ष थे आपके M C M C Setalvad, M C Setalvad जो है कि इसके अध्यक्ष थे। इन्होंने सिफारिशें क्या की थी? इन्होंने सिफारिशें की थी कि जिस राज्य में जिस पार्टी की सरकार हो उस पार्टी का राज्यपाल नहीं होना चाहिए, बल्कि किसी गैर दलीय गैर दलीय पार्टी का राज्यपाल होना चाहिए, ठीक ना। इन्होंने कहा कि अंतर्राज्यीय परिषद का जो है गठन किया जाना चाहिए, ठीक। केंद्रीय बलों की तैनाती में राज्य से परामर्श अवश्य किया जाए, ठीक। इन्होंने चौथी सिफारिशें की थी कि राज्यों को ज़्यादा से ज़्यादा वित्तीय संसाधन स्थानांतरित कराया जाए ताकि उनकी केंद्र पर निर्भरता कम हो सके, ठीक ना। तो ये रहे आपके प्रशासन सुधार आयोग की कुछ सिफारिशें, ठीक। इसके बाद हम लोग बात करेंगे राजमन्नार समिति, ठीक ना। ये राजमन्नार समिति जो है कि तमिलनाडु सरकार के द्वारा बनाई गई थी। तो ये जाहिर सी बात है कि इसका जो सुझाव होगा तो वो राज्य की तरफ ही झुका रहेगा, ठीक ना। तो आइए हम लोग अब बात कर लेते हैं अगली समिति पर, राजमन्नार समिति। राजमन्नार समिति।
राजमन्नार समिति को जो है कि तमिलनाडु की राज्य सरकार ने बनाया था, ठीक। इसके अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? इसके अध्यक्ष थे राजमन्नार। इसके अध्यक्ष थे राजमन्नार, ठीक ना। ये परामर्श क्या दिए थे? इस समिति ने केंद्र राज्य के संबंध में कुछ परामर्श दिए थे। कौन कौन से परामर्श दिए थे दोस्तों? पहला इन्होंने इन्होंने कहा था कि राज्यपाल का पद, राज्यपाल का पद राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत न हो, पर्यंत न हो, ठीक ना। इन्होंने यह सुझाव दिया कि राज्यपाल जो है कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत न हो, ठीक ना। अगला सुझाव दिया था कि अनुच्छेद आपका है तीन सौ छप्पन, तीन सौ सत्तावन और तीन सौ पैंसठ को पूर्णतः समाप्त कर दिया जाए, कर दिया जाए, ठीक ना, पूर्णतः समाप्त कर दिया जाए, ठीक दोस्तों। तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में आप जानते हैं कि राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, ठीक ना। राष्ट्रपति शासन वहीं पर लगता है कि जहाँ पे संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है, ठीक ठीक ना दोस्तों। वहीं अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ कहता है कि अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ कहता है दोस्तों कि यदि कोई भी राज्य केंद्र द्वारा दिए गए निर्देशों को मानता नहीं है, उसका पालन नहीं करता है, तो ऐसा माना जाता है कि वहाँ पे संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है, ठीक ना। तो उस परिस्थिति में वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है। तो वहीं राजमन्नार समिति जो है कि अनुच्छेद अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, तीन सौ सत्तावन और तीन सौ पैंसठ को समाप्त करने की बात कर रहा है कि मतलब कि राज्य को जो है कि केंद्र से डरने की किसी भी प्रकार की संभावना ही न रहे। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, तीन सौ पैंसठ बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इससे जो है कि केंद्र का जो है कि राज्य पर नियंत्रण रहता है, ठीक ना। इसको पूरी तरह से समाप्त करने की बात कर रहे हैं राजमन्नार समिति, ठीक ना। इसके अलावा हम लोग बात करें दूसरा, तीसरा है दोस्तों कि इन्होंने सिफारिश की थी कि अखिल भारतीय सेवाओं को भारतीय अखिल भारतीय सेवाओं को समाप्त कर दिया जाए, कर दिया जाए, ठीक ना। कितनी खतरनाक इन्होंने सिफारिशें की है, ठीक ना। सबसे खतरनाक तो अनुच्छेद अरे आपका दूसरा है तीन सौ छप्पन, तीन सौ सत्तावन, तीन सौ पैंसठ को पूरी तरह से समाप्त करने की बात कर रहे हैं। फिर उन्होंने कहा अखिल भारतीय सेवाओं को समाप्त कर दिया जाए। अखिल भारतीय सेवाएं दोस्तों ऐसी सेवाएं होती है कि ये केंद्र और राज्य के दोनों का काम करती है। ये राज्य से किसी भी प्रकार से डरते नहीं है। आप राज्य के कोई भी नेता वगैरह कोई भी हो, इनको फ़ोन करके कहते हैं कि ये काम ना करो, वो करो, ऐसे करो, तो ये लोग नहीं मानते। वो वही करते हैं जो इनको केंद्र द्वारा निर्देशित किया जाता है, ठीक ना। तो अखिल भारतीय सेवाओं की समाप्त करने की बात करते हैं कौन, राजमन्नार समिति, ठीक ना। इन्होंने फिर कहा कि वित्त राज्य की चौथी सिफारिश की कि राज्यों को राज्यों को अवशेषी शक्तियां प्रदान की जाए, अवशेषी शक्तियां प्रदान की जाए, ठीक ना। इन्होंने कहा कि अवशेषी शक्तियां जो है कि राज्य राज्यों के पास रहनी चाहिए, ठीक।
अमेरिका में दोस्तों अवशेषी शक्तियां जो है कि राज्यों के पास है, ठीक ना। तो उसी प्रकार ये राजमन्नार समिति जो है कि ये कहती है कि अवशेषी शक्तियां जो है कि राज्यों के पास होनी चाहिए, ठीक दोस्तों। अवशेषी शक्तियां वो होती है, विषय होते हैं दोस्तों कि जो संविधान में नहीं दिया गया रहता है, परिस्थिति के अनुसार उसको लागू कर दिया जाता है या तो शामिल कर लिया जाता है, तो उसकी, उसी को हम लोग अवशेषी शक्तियां कहते हैं। उदाहरण के रूप में इतना समझिए कि जब संविधान लागू हुआ था तो उस समय साइबर क्राइम नहीं चलता था, लोगों के अकाउंट से पैसे नहीं निकाले जाते थे। लेकिन आज के सिचुएशन में साइबर क्राइम अपने चरमों पे है, ठीक दो, ठीक दोस्तों। तो इसी को हम लोग अवशेषी शक्तियाँ कहते हैं कि मतलब जिसको बाद में संविधान में शामिल कर लिया जाए, ठीक ना। तो वही कर रहे हैं, राजमन्नार समिति कर रही है कि अवशेषी शक्तियाँ जो कि राज्यों के पास होनी चाहिए, ठीक ना। ये तो मतलब एकदम केंद्र के बिल्कुल खिलाफ ही बात कर रहे हैं, ठीक। फिर इन्होंने कहा, पांचवी सिफारिश क्या की दोस्तों कि वित्त आयोग को, वित्त आयोग को एक अस्थायी निकाय बना दिया जाए, एक अस्थायी निकाय बना दिया जाए, एक अस्थायी निकाय बना दिया जाए, ठीक ना। तो ये रहे हैं आपके राजमन्नार, ठीक, राजा मन्नार समिति ने ये कुछ सिफारिशें की थी, ठीक, जो बिल्कुल ही केंद्र के बिल्कुल खिलाफ थे, ठीक। तो ये रहे आपके राजमन्नार समिति, ठीक। अब सबसे इम्पॉर्टेंट है आपका सरकारिया आयोग। सरकारिया आयोग जो है कि इन्होंने दो सौ सैंतालीस सिफारिशें की थी, ठीक ना, सरकार द्वारा दो सौ सैंतालीस सिफारिश की थी। दो सौ सैंतालीस सिफारिशों में से लगभग 180 सिफारिशें लागू कर दी गई है, ठीक ना। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट समिति है, ठीक, ठीक दोस्तों, सरकारी आयोग सबसे इम्पॉर्टेंट समिति है, ठीक ना। आइए हम लोग बात कर लेते हैं अब सरकारी आयोग पे। दोस्तों हेडिंग डालिएगा आप लोग, सरकारिया आयोग।
ठीक है ना, सरकारिया आयोग। इसका गठन कब किया गया था? गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक ना। इसके अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो इस समिति के जो अध्यक्ष थे कौन थे? R S Sarkaria, R S Sarkaria, Rajendra Singh Sarkaria, ठीक। इनका इनका पूरा नाम है राजेंद्र सिंह सरकारिया, ठीक। इन्होंने रिपोर्ट कब दिया था? तो 1988 में अपनी रिपोर्ट दी थी, ठीक। तो इनकी सिफारिशें क्या क्या है दोस्तों, हम लोग आज नोट कर लेते हैं, ठीक नहीं। इन्होंने परामर्श क्या दिया था? परामर्श क्या क्या दिए थे? पहली सिफारिश की थी कि राष्ट्रीय एकता के लिए, राष्ट्रीय एकता के लिए राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता के लिए, राष्ट्रीय एकता अखंडता के लिए के लिए मजबूत केंद्र। ठीक होना आवश्यक है। सोचो ना दोस्तों, अगर दोनों को समान शक्ति रहती है तो अक्सर हमेशा जो है कि ये लोग एक दूसरे से झगड़ते रहते हैं, झगड़ते रहेंगे। लेकिन जब केंद्र मजबूत रहेगा, ठीक है ना, कुछ ऐसी शक्तियाँ रहेगी कि जिससे जो है कि केंद्र हमेशा राज्य को निर्देशित कर, करते रहे, तो जिससे राज्य जो है कि कंट्रोल में रहेगा, नहीं तो ये दूसरा एक दूसरे से हमेशा लड़ते रहेंगे। ठीक दोस्तों, जैसे मान लेते हैं कि जिस परिवार में यदि गार्जियन सही रहता है तो उसके जितने भी सदस्य रहते हैं सभी लोग सही रहते हैं। यदि जिस परिवार में गार्जियन जो है कि पियकड़ी निकल जाए, घर परिवार से उससे कोई मतलब नहीं रहता है, जैसे मन के वैसे सब लोग रह करे, तो उस परिवार में अक्सर देखा जाता है कि जितने भी लोग रहते हैं उस परिवार के सभी लोग एक दूसरे में लड़ते झगड़ते रहते हैं, या तो फिर उन लोगों का विकास ही रुक जाता है। सारे लोग मतलब वही काम करते हैं जिससे विकास ना हो सके। ठीक दोस्तों, तो इसलिए ये ज़रूरी है कि राष्ट्रीय जो है कि रा, राष्ट्र की एकता अखंडता के लिए केंद्र का मजबूत होना बहुत ही आवश्यक होता है दोस्तों, ठीक ना। दूसरी सिफारिश क्या की थी इन्होंने? दूसरी सिफारिश की थी कि तीन सौ छप्पन अनुच्छेद जो है तीन सौ छप्पन जो है कि को बहुत संभाल कर प्रयोग किया जाए, बहुत संभाल कर प्रयोग किया जाए, ठीक ना। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन आप जानते हैं कि इसमें राष्ट्रपति शासन जो है कि लागू किया जाता है, ठीक ना। तो वही कह रहा है कि राष्ट्रपति शासन का जब आपको प्रयोग करना है तो बहुत संभाल कर प्रयोग करिए, ठीक। इनका प्रयोग तभी इस्तेमाल किया जाए, प्रयोग किया जाए, इसका प्रयोग तभी किया जाए, तभी किया जाए जब सारे उपलब्ध, सारे, जब सभी, जब सभी उपलब्ध विकल्प ना हो, जब कोई विकल्प, जब कोई विकल्प उपलब्ध ना हो, ठीक ना। इन्होंने कहा कि आप राष्ट्र, आप जो है कि राष्ट्रपति शासन लगाइए, लेकिन बहुत सोच समझ कर लगाइए, जब कोई विकल्प न रह जाए तब जाके आप जो है कि राष्ट्रपति शासन को लगाइए, अन्यथा किसी से बदला लेने के लिए नहीं, न किसी को आप परेशान करने के लिए इसको आप यूज करेंगे। जब परिस्थितियाँ जब एकदम नियंत्रण के बाहर हो जाए तब आप जो है कि राष्ट्रपति शासन को लगा सकते हैं, ठीक ना। इन्होंने अगली बात कही कि अखिल भारतीय सेवाओं को मजबूत किया जाए, अखिल भारतीय सेवाओं को, अखिल भारतीय सेवाओं को मजबूत किया जाए।
ठीक ना। अखिल भारतीय सेवाएं हम लोग कई बार बात कर चुके हैं इस पे। तो अखिल भारतीय सेवाएं आप लोग समझ गए होंगे कि कौन अखिल भारतीय सेवाएं, ठीक ना। तो इसको और मजबूत करने की बात कही, ठीक ना। चौथी बात कही इन्होंने कि देश में देश में केंद्रीय बलों की तैनाती, केंद्रीय बलों की तैनाती करने का अधिकार करने का अधिकार करने का अधिकार संघ को होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक ना। जब कहीं भी देश में राष्ट्रीय आपातकाल लग जाए, ठीक ना, कहीं पे विद्रोह हो जाए, ठीक ना, तो उस परिस्थिति में जो है कि ये केंद्र को एक्टिव होना चाहिए और उस परिस्थिति में वहाँ का जितना भी शासन प्रशासन है अपने हाथ में लेना चाहिए। वहाँ पे जो कि केंद्रीय बलों की तैनाती कर दिया जाना चाहिए ताकि वहाँ पे सभी परिस्थितियाँ जो है कि नियंत्रण में हो सके, ठीक ना। इन्होंने यह सिफारिश की, ठीक। अगली सिफारिश इन्होंने क्या की, ठीक दोस्तों, पांचवी सिफारिश हम लोग बात करेंगे। हालांकि इन्होंने दो सौ सैंतालीस से दो सौ सैंतालीस सिफारिशें की थी, लेकिन हम लोग पूरे की पूरी सिफारिशों को नहीं पढ़ेंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट सिफारिशों को हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक ना। तो इन्होंने कहा, पांचवीं सिफारिश क्या की, कहा कि अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास ही रहे, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास ही रहे, ठीक ना। अवशिष्ट शक्तियां आप लोग समझ गए होंगे कि मतलब क्या है अवशिष्ट शक्तियां में, ठीक ना। अच्छा, छठवां इन्होंने सिफारिश क्या की कि जब राष्ट्र जब राष्ट्रपति जब राष्ट्रपति राज्य के किसी विधेयक को किसी विधेयक को स्वीकृति के लिए स्वीकृति के लिए आरक्षित करे तो तो इसका कारण राज्य सरकार को बताया जाना चाहिए। तो आरक्षित करे तो इसका कारण राज्य को बताया जाना चाहिए, ठीक ना। तो जब राज्य विधानमंडल कोई विधेयक पारित करके राष्ट्रपति के पास, राज्यपाल के पास भेजता है, तो राज्यपाल जो है कि उसको राष्ट्रपति के पास परामर्श के लिए भेज देते हैं, ठीक ना। तो कुछ विधेयक ऐसे होते हैं कि राष्ट्रपति उसको पास पड़े रहने देते हैं, उस पर कोई प्रक्रिया नहीं करते हैं, ठीक ना। तो वही कह रहा है कि जब इस प्रकार की परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाए, यदि किसी भी विधेयक को राष्ट्रपति अपने पास आरक्षित करते हैं, उसको रखते हैं, सुरक्षित रखते हैं, तो उसका कारण राज्य को बताना होगा, मतलब राज्य को बताना पड़ेगा कि आखिर ऐसा आप क्यों किए हो कि मतलब कि इसको आप पास नहीं किए हो, ठीक ना। जब तक उचित कारण नहीं बताएंगे तब तक तब तक उसको आप नहीं रख सकते हो, ठीक ना। तो ये रहा आपका पाँच छठवां। इसके बाद इन्होंने कहा कि राज्यों की पुनर्गठन की शक्ति में परिवर्तन नहीं, राज्यों के पुनर्गठन गठन की शक्ति में परिवर्तन नहीं। हम लोग जानते हैं कि किसी भी राज्य को यदि घटाना हो, बढ़ाना हो, ठीक ना, किसी भी दो दो क्षेत्रों को मिलाकर कोई नया राज्य बनाना हो, तो ये काम कौन करता है, तो केंद्र के द्वारा किया जाता है। तो, तो वही कर रहे हैं सरकारी आयोग कि किसी भी राज्य को पुनर्गठन करना हो तो ये कौन करेगा, तो केंद्र के द्वारा ही किया जाना चाहिए, ठीक ना, ठीक ना। तो ये ये कहने का मतलब इनका, ठीक ना। इन्होंने कहा कि राज्यपाल की जो नियुक्ति है, राज्यपाल की नियुक्ति मुख्यमंत्री के सलाह से की जाए, मुख्यमंत्री के सलाह से किया जाए। किया जाए, ठीक ना। इन्होंने कहा कि जो राज्यपाल की नियुक्ति है केंद्र के द्वारा की जाती है, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, वही करें, लेकिन जिस राज्य में इनकी नियुक्ति करनी है उस राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह ली जाए। ये जो है कि इसको आप संवैधानिक बनाइए, ठीक ना, ये संविधान में ये दर्ज होना चाहिए, ठीक। इनके कहने का मतलब ये है दोस्तों, ठीक ना। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे कि अगली सिफारिश क्या की इन्होंने। इन्होंने अगली सिफारिश की दोस्तों कि राज्यपाल का जो है, राज्यपाल का कार्यकाल कार्यकाल पाँच वर्ष का हो, ठीक ना। जब आप राज्यपाल की नियुक्ति कर रहे हो तो इनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होना चाहिए, इसके पहले आप इसको नहीं हटा सकते हो, ठीक ना। यही कहने का मतलब इनका ये सुझाव है, ठीक ना। यदि इनको हटाया जाना है तो कोई ठोस कारण होना चाहिए, ठीक ना। तो कह रहा है कि बिना ठोस कारण के, बिना ठोस कारण के अतिरिक्त, बिना ठोस कारण के अतिरिक्त न हटाया जाए, ठीक ना। जब इनका चुनाव हो जाए तो ये पाँच वर्ष तक एकदम निडर होके काम करें। यदि इनको हटाना है तो कोई ठोस कारण होना चाहिए, तभी इसको हटा सकते हो, तो अन्यथा नहीं हटा सकते, ठीक ना। अगली सिफारिश इन्होंने क्या की दोस्तों, अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का समर्थन किया था इन्होंने। अंतर्राज्यीय परिषद के गठन की गठन की सिफारिश की थी।
ठीक, इसके अलावा इन्होंने कहा कि अगली बात कही कि समवर्ती सूची पर, समवर्ती सूची पर जब तक जब तक राष्ट्रीय हित राष्ट्रीय हित में अति आवश्यक न हो, अति आवश्यक न हो तब तक तब तक केंद्र जो है कि कानून न बनाए। ठीक ना। तो ये रहे आपके सरकारिया आयोग की कुछ सिफारिशें, ठीक ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिफारिशें हैं दोस्तों, इसको जो है कि एक सौ अस्सी सिफारिशें जो है कि लागू की गई है, ठीक ना। आगे हो सकता है कि और सिफारिशें लागू की जाए, ठीक ना। अभी तक हम लोगों ने तीन आयोग को पढ़े हैं, तीनों आयोग में सबसे इम्पॉर्टेंट सरकारिया आयोग है, ठीक ना। एक आयोग और बचा है दोस्तों, पुंछी आयोग, ठीक ना। आइए हम लोग बात कर लेते हैं पुंछी आयोग का क्या सिफारिशें हैं। पुंछी आयोग, इसका गठन कब किया गया? तो इसका गठन किया गया था 2007 में, ठीक। अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष थे मदन मोहन पुंछी, ये सुप्रीम कोर्ट के रिटायर मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक ना। तो अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? मदन मोहन मदन मोहन पुंछी, ठीक है। इन्होंने क्या सिफारिश की थी, क्या परामर्श दिए थे? इनके परामर्श को हम लोग समझते हैं कि इन्होंने क्या क्या परामर्श किया था। इन्होंने कहा था कि राज्यपाल का पद जो है, राज्यपाल का पद पाँच वर्ष तक, पाँच वर्ष का हो, पाँच वर्ष तक रहे, ठीक ना। दूसरी सिफारिश की थी कि राज्यपाल का पद जो है कि राज्यपाल का पद, राज्यपाल का पद राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत न रहे, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत न रहे, ठीक ना। इन्होंने कहा, अगली सिफारिश क्या की थी कि इन्हें जो है कि राज्यपाल को, राज्यपाल को जो है कि राष्ट्रपति की तरह, तरह राष्ट्रपति की तरह महाभियोग की प्रक्रिया से हटाया जाए, महाभियोग की प्रक्रिया से हटाया जाए, ठीक ना। इन्होंने कहा कि मदन मोहन पुंछी आयोग जो है, इन्होंने कहा था कि राज्यपाल का जो पद है वो पाँच वर्ष तक होना चाहिए, और दूसरी बात कि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत न हो, जब इनको हटाया हटाया जाना हो तो वो राष्ट्रपति की तरह, जिस प्रकार राष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा हटाया जाता है, ठीक उसी प्रकार राज्यपाल को भी महाभियोग की प्रक्रिया से ही हटाया जाना चाहिए, ठीक ना। अगली सिफारिश क्या की थी इन्होंने कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति, मुख्यमंत्री की नियुक्ति बहुमत प्राप्त बहुमत प्राप्त दल या दलों के दलों के समूह का दलों के समूह का नेता होना चाहिए। ठीक ना। इन्होंने कहा कि यदि मुख्यमंत्री की नियुक्ति करनी है तो जिस भी दल को बहुमत प्राप्त हो उसको आप मुख्यमंत्री नियुक्त नियुक्त करिए, या तो कई पार्टियां जो है कि अगर मिल गई हैं तो यदि उनके जो है कि जो निर्धारित किया जाता है कि इस व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाया जाए तो आप उसको भी मुख्यमंत्री बना सकते हो, ठीक ना। ठीक दोस्तों, और सिफारिश इन्होंने क्या किया था? इन्होंने सिफारिश किया था कि केंद्र को केंद्र को समवर्ती सूची के समवर्ती सूची के उन्हीं विषयों पर उन्हीं विषयों पर कानून बनाना चाहिए, उन्हीं विषयों पर कानून बनाना चाहिए। चाहिए। जो कि राष्ट्रहित में हित में नीतियों की समरूपता नीतियों की समरूपता के लिए नितांत आवश्यक हो।
ठीक ना। तो इन्होंने इनकी परामर्श, इन्होंने यह सुझाव दिया था कि समवर्ती सूची पर जो है कि राज्य ही कानून बनाए, ठीक। यदि जब राष्ट्रीय हित में बहुत ज़रूरी हो, बहुत ज़रूरी हो, तब जाए के केंद्र उस विषय पर कानून बनाए, नहीं तो राज्य को, राज्य को ही बनाने दे, ठीक ना। तो ये रहे दोस्तों आज का हम लोग का केंद्र राज्य संबंध पूरी तरह से कंप्लीट होता है, ठीक ना। केंद्र राज्य संबंध में हम लोग जितने भी संबंध थे, चाहे विधायी संबंध हो, चाहे प्रशासनिक संबंध हो, चाहे वित्तीय संबंध हो, उसको हम लोगों ने पढ़ा, ठीक ना। केंद्र राज्य के मध्य कौन-कौन से ऐसे विषय हैं जिस पे टकराव होता है, ठीक ना। तो समय समय पे जो कि केंद्र और राज्य के मध्य जो टकराव हो रहे हैं उसको कम करने के लिए अलग-अलग समितियां बनाई गई थी समय समय पर। कौन-कौन सी समितियां थी, सारी समितियों को हम लोगों ने देख लिया, ठीक ना। जिसमें हम लोगों ने बात किया था प्रशासनिक सुधार आयोग की बात की, राजमन्नार समिति की बात की थी, हम लोगों ने सरकारिया आयोग की बात की थी और पंछी आयोग की। इन लोगों ने क्या-क्या सुझाव दिया था हम लोगों ने काफ़ी डिटेल किया। हालांकि उन्होंने सुझाव बहुत दिए थे। जैसे हम ही अभी बात करें हम लोग की सरकारिया आयोग की, तो सरकारिया आयोग जो कि दो सौ सैंतालीस ही सिफारिश की थी, दो सौ सैंतालीस को परामर्श दिए थे, लेकिन उसमें से लगभग 180 को लागू किया गया है। हो सकता है आने वाले समय में और लागू किया जाए, ठीक ना। तो कुल मिला के दोस्तों केंद्र राज्य संबंध पूरी तरह से कंप्लीट होता है। आगे हम लोग बात करेंगे अगले टॉपिक पे, ठीक ना। तब तक आप लोग मस्त रहिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, ठीक दोस्तों। तो The Education Faculty को आप लोग ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा, अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराइएगा, ठीक दोस्तों। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद।